नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथ। तो दोस्तों आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है एक Coelacanth. Coelacanth नाम की एक फिश है जो कि प्रिज्यूम्ड एक्सटिंक्ट थी, लेकिन 1930s में जाके वापस मछुआरों को देखने मिलती है। और उसके बाद कहते हैं कि ये मछली जो कि साढ़े चार सौ मिलियन साल पुरानी है, इतनी पुरानी मछली माना जा रहा था कि 60 मिलियन साल पहले करीबन वो एक्सटिंक्ट हो चुकी है। जब वो मछुआरों को मिलती है तो साइंटिस्ट कहते हैं अरे वाह, ये जिंदा है और ये स्पीशीज क्या है, ये एक लिविंग फॉसिल है, ये एक फॉसिल फिश है। तो आज हम उसी के बारे में जानने वाले हैं। तो उसकी एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन मेडागास्कर के पास पाई गई है और इस वजह से ये इन न्यूज है। तो आइए आज हम जानते हैं Coelacanth के बारे में, जिसे फोर लेग्ड फिश भी कहा जाता है और ये डायनासोर से भी पुराने जीव हैं। तो आइए आज इसी के बारे में चर्चा करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, आने वाले साल दो साल आपको मालूम होना चाहिए। तो स्पीशीज इन न्यूज। तो दोस्तों अगर आप देखें Coelacanth, इसकी 420 मिलियन साल से पुरानी हिस्ट्री है, यानी सोच सकते हैं 400 मिलियन साल से भी ज्यादा पुराना, ज्यादा पुरानी ये मछली है। ये फोर लेग्ड फॉसिल फिश कहते हैं। इसके क्या चार पैर हैं? नहीं, ऐसा नहीं है इसके चार पैर हैं। इसके ये जो फिन है ना, चार एक्स्ट्रा फिन है जो कि पैर की तरह लगते हैं और इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है, फोर लेग्ड फिश। तो ये फोर लेग्ड नहीं है, फोर फिन है। लेकिन कहा जाता है हो सकता है इवोल्यूशन में लाइफ को लैंड में लाने में इनका एक रोल रहा हो। तो ये एक रोल प्ले किए हैं land based life form develop करने में, तो इनका भी एक रोल रहा होगा, ये एक इंटरमीडियरी लिंक रहे होंगे। तो दोस्तों ये फॉसिल फिश है, जैसा मैंने आपको बताया ये माना जाता था एक्सटिंक्ट हो चुकी है, ये फॉसिल्स के द्वारा ही साइंटिस्ट इसको स्टडी करते थे। लेकिन 1938 में साइंटिस्ट सरप्राइज पाते हैं जब वो वापस पाए जाते हैं। तो लिविंग फॉसिल क्या होता है आपको जानना बहुत जरूरी है। ये वो ऑर्गेनिज्म है जिसकी बड़ी एंशिएंट ओरिजिन है, बहुत पुराना है, एंड इस दौरान इसने कई मास एक्सटिंक्शन इवेंट्स विथस्टैंड किए हैं, कई मास एक्सटिंक्शन भी। और साथ साथ आप देखें तो इस वक्त इसके कोई क्लोज लिविंग रिलेटिव्स नहीं है, या नहीं है या फिर बहुत कम है। तो कुछ फेमस अगर आप देखें फॉसिल, लिविंग फॉसिल कौन हो सकते हैं, तो क्रोकोडाइल हो सकता है। वैसे ही आप देखें तो कोमोडो ड्रैगन। तो ये सब कुछ फेमस स्पीशीज हैं जो कि क्या है, एक प्रकार के लिविंग फॉसिल हैं। तो कमेंट करके बताइएगा कुछ फेमस और लिविंग फॉसिल के बारे में, ये आपको बताना है इस वीडियो को देखने के बाद।
तो दोस्तों इसके सिवा आप देखें तो Coelacanth की अगर बात करें तो साइंटिस्ट अब तक इसके बारे में फॉसिल रिकॉर्ड से ही जानते थे एंड माना जाता था साढ़े चार सौ मिलियन साल पुराने हैं, 420 मिलियन साल पुराने हैं, लेकिन KT mass extinction event, Cretaceous Paleogene या फिर Cretaceous Tertiary mass extinction event ये सर्वाइव नहीं कर पाए। बट 1938 में साइंटिस्ट को मिल जाते हैं वापस से, और कहां मिलते हैं? तो ये मिलते हैं साउथ अफ्रीका के पास। तो ये वाले रीजन में, ये क्या है, वेस्ट Indian Ocean है। तो यहां पे जो Coelacanth रेड रेड कलर में आपको दिख रहा है, ये कौन सा Coelacanth है? तो this is West Indian Ocean coelacanth. क्या बोलते हैं इसको? लैटिमेरिया कैल्यूमने। आपको याद नहीं करना, बस इतना जानिए क्या है, वेस्ट इंडियन Coelacanth. और ये जो पर्पल कलर में यहां मिल रहा है इंडोनेशियन Coelacanth, लैटिमेरिया मेडिनोसिस। छोड़ दीजिए, आपको खाली यही नाम याद रखना है। तो वेस्ट Indian Ocean Coelacanth जो रेड कलर में आपको दिखाया, इंडोनेशियन पर्पल कलर में दिखाया, तो देखिए क्या है इनका आईयूसीएन स्टेटस। तो वेस्ट Indian Ocean का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? तो they are critically endangered. Indonesian coelacanth, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? वल्नरेबल। तो आपको ये दो चीजें याद कर लेनी है। चलिए, तो अगर आप देखें इनकी बात करें Coelacanth की, तो इनके 8 फिन होते हैं, 4 एक्स्ट्रा फिन किसी नॉर्मल मछली से, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो इनको फोर लेग्ड फिश भी कह देते हैं। तो 8 फिन होते हैं, बड़ी सी आंख होती है, स्मॉल माउथ होता है। इसके सिवा व्हाइट स्पॉट्स का पैटर्न आप देख पा रहे हैं, ये व्हाइट स्पॉट्स का पैटर्न है, ये बड़ा यूनिक है, जैसे फिंगरप्रिंट होता है वैसे ही यूनिक सा पैटर्न होता है ये, तो ये भी इनमें देखने मिलता है, तो यूनिक होता है ये। एंड ये बहुत विशाल होते हैं, बड़े होते हैं, 90 किलो तक इनकी वजन हो सकती है। तो पैलेंटोलॉजिस्ट अगर माने तो उनकी बात करें तो वैसे तो ये लिविंग फॉसिल है, यानी कि ज्यादा स्पीशीज में चेंज नहीं आया है पिछले 450 मिलियन साल में, बट पैलेंटोलॉजिस्ट जो फॉसिल स्टडी करते हैं वो कहते हैं कि Coelacanth अगर बात करें उनकी तो पिछले 10 मिलियन साल में उनमें 62 नए स्पीशी, उनमें नए जीन्स देखने मिले हैं, यानी कि Coelacanth इवॉल्व हो रहे हैं, मे बी स्लोली इवोल्यूशन उनमें हो रही है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं, आपको मैं बता दूं तो ये जो Coelacanth होते हैं इनकी आंख बहुत कमजोर होती है, ढंग से आंख इनकी बहुत कमजोर होती है, तो ये विजिबल स्पेक्ट्रम में लाइट के थ्रू लोगों को, चीजों को डिटेक्ट नहीं करते, अपने फूड को, प्रे को डिटेक्ट नहीं करते। ये किसका उपयोग करते हैं? इलेक्ट्रो रिसेप्शन। ये नॉक्टर्नल होते हैं, रात को हंट करते हैं गहराई में पानी में जहां ऑलरेडी अंधेरा रहता है, तो वहां पे किसका उपयोग करते हैं हंटिंग के लिए? इलेक्ट्रो रिसेप्शन। आसपास का एनवायरमेंट, इलेक्ट्रिक इंपल्स, पानी गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है, तो इलेक्ट्रिक इंपल्स के द्वारा ये आसपास का एनवायरमेंट अपना कैसा है वो बनाते हैं, तो उससे उनको, उसी से उनको पता चलता है इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के द्वारा।
तो दोस्तों इस वजह से इनको जो थ्रेट फेस करना पड़ रहा है वो हो रहा है डीप फिशिंग नेट्स। अक्सर क्या होता है, जो शार्क को हंट करने वाले फिशरमैन होते हैं, शार्क बहुत गहराई में पाई जाती है, तो shark fin industry, shark oil industry में शार्क का बहुत डिमांड है, तो वो लोग गहराई में फिशिंग नेट्स लगाते हैं। एंड वो डीप फिशिंग नेट्स अगर आप देखें तो उनमें, क्योंकि वो अपना इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट नहीं करता डीप फिशिंग नेट, तो इस वजह से ये Coelacanth आए दिन उसमें फंस जा रहे हैं और इस वजह से उनकी संख्या कम होती जा रही है। दूसरी बात आपको और बता दूं, ये जो Coelacanth होते हैं इनका जेस्टेशन पीरियड बहुत बड़ा होता है, करीबन छत्तीस महीना, छत्तीस महीना है, थर्टी सिक्स मंथ्स। तो इतने टाइम तक में ये जाके अपने अगले स्पीशीज को, प्रोजेनी को आगे बढ़ाते हैं। तो इस वजह से लाइफ टाइम में बहुत ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज ये नहीं डिलीवर कर रहे, कम ही स्पीशीज होते हैं। तो इस वजह से ये shark industry, shark fin industry जो है ये बहुत मेजर समस्या है Coelacanth की समस्या, Coelacanth के पॉपुलेशन को भी जो कम कर रही है। पर अच्छी बात क्या है, मेडागास्कर के पास यहाँ पे एक नई Coelacanth की पॉपुलेशन देखने मिली है एंड कह रहे हैं कि यहाँ पे जो मछलियां पकड़ाई हैं, Coelacanth पकड़ाई हैं, most of them are female. तो इस वजह से, लेकिन तो इस वजह से यहाँ पे अगर हम फिशिंग इंडस्ट्री रेगुलेट कर दें, स्पेशली शार्क फिन इंडस्ट्री, तो Coelacanth को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों शीला, Coelacanth को कोई खाता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक प्रकार का ऑयल जनरेट करता रहता है इसके फिन से, ये स्लाइमी होता है, टेस्ट अच्छा नहीं होता है, हाई कंटेंट ऑफ यूरिया होता है, तो इस वजह से Coelacanth खाने के उपयोग में नहीं आती। डायरिया भी हो सकता है अगर उसे खा ले। तो Coelacanth को hunting as such for fishing purpose नहीं हो रही बहुत। तो कुछ लोग उसको म्यूजियम में रखने के लिए रखते हैं एंड कुछ रेस्टोरेंट वाले हैं जो कि अपने यहाँ एक्वेरियम में उनको रखते हैं। तो जो भी है, Coelacanth को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आप इनके लोकेशन जाने और इनका आईयूसीएन स्टेटस जाने और क्या होता है लिविंग फॉसिल, ये तीन चीजें जाने, आपका काम हो जाएगा। तो thank you so much for joining. जब भी Unacademy आए, यूज द कोड KC10, तो कोई भी कोर्स लें Unacademy में, यूपीएससी, एसएससी, कैट, सीएपीएफ, कोई भी कोर्स लें, आईबीपीएस, जेई, KC10 कोड आप इस्तेमाल करें, 10% ऑफ मिलेगा। साथ साथ आपको मेरी मेंटरशिप भी मिलती है, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग भी मिलती है, बेस्ट नोट्स भी मिलते हैं और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करती है। तो आइकनिक एंड प्लस दो प्रकार के कोर्सेज हैं, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा बनाया गया है ये कोर्स। यूपीसी, UPSC CSE 4 in 1 offer भी चल रहा है इस वक्त। तो KC10 कोड का इस्तेमाल करेंगे तो 25% प्लस 10% ये ऑफ आपको मिल जाता है। तो ये आइडियल टाइम है इस्तेमाल करने का, इंडिया का बेस्ट प्रोग्राम है जिसका इस्तेमाल करें। एंड साथ साथ दोस्तों KC10 कोड का इस्तेमाल करें, प्लस और आइकनिक दोनों कोर्सेज में ये अवेलेबल हैं, आपको डिस्काउंट भी मिलता है, नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं, फ्री Test Series भी रन हो रही हैं और इंडिया का biggest scholarship test Unacademy Combat है, तो उसमें एनरोल करें using the code KC10। Thank you so much for joining and have a great day.